यहाँ पर कुत्ते बिल्लियों के बाल काटे जा सकते हैं, जैसे भी बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के समय होता, आज भी वैसा ही हो रहा है इस देश के अंदर, क्योंकि जो सरकार में लोग बैठे हुए हैं वो जानबूझकर ऐसे लोगों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। अब उन घटना को उनको देखना चाहिए कि जाति के आधार पर शोषण होता है या आर्थिक के आधार पर शोषण हो रहा है। जाति के नाम पर शोषण हो रहा है। जब जाति के नाम पर शोषण हो रहा है तो उनको समझना चाहिए कि देखिए, देश को आज़ाद हुए लगभग बहत्तर साल हो गए हैं और देश का संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को लागू हुआ, पूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को देश में लागू हुआ और 1950 से लेके 2020 चल रहा है, लगभग 70 साल हो गए हैं। 70 साल में देश के संविधान को बिल्कुल भी रूप से लागू नहीं किया गया। यहाँ पर लोग कहते हैं कि देश के अंदर सबको आज़ादी है, सबको बराबर का अधिकार है और लगातार S C S T prevention atrocity act को कोर्ट के माध्यम से, सरकार के माध्यम से कमज़ोर किया जा रहा है। और ये एक घटना अभी नहीं आई है, ये घटना पहली घटना नहीं है कि कर्नाटका में एक नाई को, जिन्होंने Sc st के लोगों के बाल काट दिए थे, दबंगों ने उस पर जुर्माना लगाया पचास हजार का। ये पहली बार नहीं लगाया, ये तीसरी बार लगाया है। और उन्होंने कहा कि अगर तुमने पचास हजार का जुर्माना नहीं दिया, जुर्माना क्यों? क्योंकि तुमने Sc st के लोगों के बाल काटे हैं और बाल काटने पर उनको इतना गुस्सा आ गया कि उस पर जुर्माना लगाया पचास हजार का। अगर पचास हजार रुपये नहीं दोगे तो तुम्हें घर से, गांव से बाहर निकलना पड़ेगा। ये देश में जातिवाद नहीं है। लोग कहते हैं देश के अंदर जातिवाद नहीं है, मैं उनको बताना चाहता हूं, आप देखें देश के अंदर कितना जातिवाद है। यहाँ पर कुत्ते बिल्लियों के बाल काटे जा सकते हैं, जैसे भी बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के समय होता, आज भी वैसा ही हो रहा है इस देश के अंदर, क्योंकि जो सरकार में लोग बैठे हुए हैं वो जानबूझकर ऐसे लोगों को आगे बढ़ाने का काम करते हैं। अगर ऐसे लोगों पर नकेल कसी जाए, अगर ये जो एक्ट बनाया है S C S T prevention atrocity act बनाया गया, उसके माध्यम से ऐसे लोगों पर एफ आई आर होनी चाहिए, उनको जेल में डालना चाहिए। तो ये सरासर गलत है ना। आज के देश के अंदर, देश के आज़ादी के इतने दिन के बाद भी अगर दलितों पर अत्याचार हो रहा है, और ये पहली घटना नहीं है बाल काटने की। आपने देखा मोटरसाइकिल पर चलते हैं जब कत्ल होता है, मूंछ रखाते हैं जब कत्ल होता है। आपने देखा कासगंज के अंदर हमारे एक साथी अपनी बारात निकालना चाहते थे, बारात निकालने पर भी उन लोगों ने वहां पर बारात नहीं निकलने दी, उस पर भी पंगा हुआ। तो हमारे लोगों से तो इतनी नफरत ये करते हैं, कुत्ते बिल्लियों को घर में पाल लेंगे, मगर जहां Sc st की बात आएगी तो उनको इंसान मानने के लिए तैयार नहीं है।
सर आप कहते हैं नफरत करते हैं, लेकिन जैसे चुनाव आता है घर पे जाके बैठे खाना खाते हैं, पैर भी छूते हैं, फिर कैसे देखते हैं?
हाँ, यही तो बात है। जब चुनाव आते हैं या मुस्लिमों से लड़ाई करने की बात आते हैं तो हम लोग क्या दलित नहीं है, हम हिंदू हैं, हिंदू हैं। और जब जैसे ही बात आती है, समाज की बात आती है, समाज की बात आती है, उसके बाद में हम दलित हो जाते हैं।
तो ये समझना पड़ेगा कि जब हमारी अपनी लड़ाई होती है तो हम अपने अपने आप लड़ते हैं। ये जितने भी हिंदूवादी संगठन है, चाहे आरएसएस है, चाहे विश्व हिंदू परिषद है, चाहे बजरंग दल है, ये कभी नहीं आते हमारे किसी भी राज्य में, किसी भी चीज़ में। और जब सिर्फ वोट की लड़ाई होती है तो हम सबसे बड़े हिंदू हो जाते हैं, हमें वोट दे दीजिए। और जब मुस्लिम भाइयों से लड़ाई की बात होती है, दंगे की बात होती है कि दलित सबसे बड़ा हिंदू है, तो हमें समझना चाहिए, इनके चालों को समझना चाहिए। आज भी ये नफरत करते हैं, आज भी जातिवाद है, आज भी जाति में से जाति निकाली हुई है लोगों ने, आज भी बाल काटने पर जुर्माना कर दिया जाता है, आज भी अच्छे कपड़े पहनकर चलने में भी जुर्माना कर दिया जाता है। इस देश के अंदर संविधान है, संविधान के अंदर सब लोगों को बराबर का अधिकार दिया गया, समता मैत्री भाईचारे का अधिकार दिया गया है। इस देश के अंदर जो बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर चाहते थे कि देश का कैसा रूप होना चाहिए, देश समता मैत्री भाईचारे से होना चाहिए, वैसे ही देश चलना चाहिए, जो ये, ये सरकार नहीं चलाना चाहती। अब उन घटना को उनको देखना चाहिए कि जाति के आधार पर शोषण होता है या आर्थिक के आधार पर शोषण हो रहा है, जाति के नाम पर शोषण हो रहा है। जब जाति के नाम पर शोषण हो रहा है तो उनको समझना चाहिए कि जो Sc st को जो प्रोविजन मिले हुए हैं, जो उनको अधिकार मिले हैं, वो सरासर रहने चाहिए। जबकि ये सरकार है उनको कमजोर बना रही है। S C S T prevention atrocity act को कमजोर बनाया। अगर 2 अप्रैल को लोग अगर आंदोलन नहीं करते, 2 अप्रैल को लाखों की संख्या में अगर रोडों पर नहीं आते लोग वह, तो ये Sc st एक्ट को बिल्कुल खत्म कर देते। और आज भी सुप्रीम कोर्ट के जज कहते हैं कि जो घर में अगर किसी Sc st के साथ में अत्याचार होता है, उसको जाति सूचक शब्द बोला जाता है तो उस पर एक्ट नहीं लगेगा। घर में अपराध अपराध नहीं है, बाहर अपराध अपराध है। अपराध तो अपराध है ना, घर में हो चाहे बाहर हो। तो उनको समझना पड़ेगा कैसी मानसिकता के लोग ऊपर बैठे हुए हैं, हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में, पार्लियामेंट में, देश में बड़े बड़े पदों पर कौन कौन सी मानसिकता के लोग बैठे हैं जिनको जातिवाद दिखाई नहीं देता है, जिनको बाल काटने पर पचास हजार जुर्माना कर दिया वो दिखाई नहीं देता है, जिनको बारात नहीं निकलने दी जाती उनको दिखाई नहीं देता है। आपने मिर्चपुर का कांड देखा होगा, मिर्चपुर के कांड में क्या था, दलितों का कुत्ता, दलितों का कुत्ता दबंगों के घर चला जाता है, तो दलितों का कुत्ता कैसे आ गया? कलर भी बांट दिए हैं, जानवर बांट दिए इन लोगों ने। तो जब जानवरों को बांटता है देश में तो जाति में से जाति बांट दी है। बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर की किताब है एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, आप उसको पढ़ें कि जाति का उन्मूलन होना चाहिए इस देश के अंदर। आज भी देश की आजादी के बाद में जाति में से जाति है, जाति के नाम पर शोषण होता है। तो वो जो लोग कहते हैं आर्थिक स्थिति पे, आर्थिक पे रिजर्वेशन होना चाहिए, उनको समझना चाहिए कि आर्थिक स्थिति पे नहीं होना चाहिए, जाति के नाम पर रिजर्वेशन। गवर्नमेंट को इस पर एक्शन लेना चाहिए और जितने भी लोग दबंग टाइप है उनको, उनको आईपीसी धारा Sc st prevention atrocity act में उनको जेल में अंदर डालना चाहिए और ऐसे लोगों को सख्त से सख्त कार्रवाई करनी चाहिए, क्योंकि सरकार ऐसे लोगों के पीछे खड़ी रहती है। सरकार की मानसिकता कुछ जातिवादी है। आपने उत्तर प्रदेश के अंदर देखा 2017 में जब अखिलेश की सरकार गई थी तो योगी जी वहां पर आए थे। योगी जी ने मुख्यमंत्री के निवास स्थान को गंगा के गंग, गंगा जल और गाय के गोबर और गाय के पेशाब से पवित्र करने का काम किया था। जब उनकी मानसिकता ऐसी है, जो सरकार में बैठे हुए लोग हैं, जो सीएम पद के दावेदार हैं, सीएम पर बैठे हुए हैं, उनकी मानसिकता ऐसी है, वो जातिवाद कर रहे हैं। जब दलितों के वहां जाते हैं तो वो साबुन और पहले ही वो भेज देते हैं, सब कुछ भेज देते हैं कि दलितों से बात आती है। तो उन लोगों से जातिवाद की हम उम्मीद करते हो, जातिवाद करेंगे करेंगे, मगर मैं अपने लोगों से कहना चाहता हूं कि आप लोग खड़े हों, आप बाबा साहब के रास्ते पर चलें। जब तक आप बाबा साहब डॉक्टर अंबेडकर के रास्ते पर नहीं चलेंगे, जब तक संविधान को नहीं पढ़ेंगे, जब तक बात बनने वाली नहीं है। आपको जवाब देना पड़ेगा और जब आप जवाब देंगे तो ये भाग जाएंगे। मोदी जी जो कहते हैं वो बिल्कुल झूठ बोलते हैं। मोदी जी ने कहा कि पंद्रह पंद्रह लाख रुपए देंगे, कहीं बताइए किसी को लाख मिला होता है, एक एक लाख भी मिला हुआ। मोदी जी ने कहा सौ स्मार्ट सिटी बनाएंगे, एक भी स्मार्ट सिटी का नाम बताइए। मोदी जी ने कहा कि हर साल दो करोड़ रोजगार देंगे, एक भी रोजगार दें तो बताइए। मोदी जी जो कहते हैं सबका साथ सबका विकास, सबका साथ सबका विकास है, सबकी वोट कुछ लोगों का विकास, सबकी वोट ले लेते हैं, कुछ लोगों का विकास होता है। जो उनके मित्री मंडल हैं, जो उनके व्यापारी दोस्त हैं, उनको वो फायदा पहुंचा रहे हैं, वो लूट लूट के विदेश लेके जा रहे हैं, तो सबका विकास नहीं करते हैं वो। और कहते हैं कि बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ का नारा देते हैं। Sc st के लिए है, ओबीसी के लिए आरक्षण है, उसको आज तक लागू नहीं किया गया है। इट मीन्स कि देश के संविधान को ही लागू नहीं किया गया। अगर देश के संविधान को लागू कर दें तो सब लोगों को बराबर का अधिकार है। आप फंडामेंटल राइट देखिए, सबको तो जीने का अधिकार है, सबको अच्छे कपड़े पहनने का अधिकार है, सबको एजुकेशन का अधिकार है। आर्टिकल 21 ए कहता है कि देश के 6 साल से लेकर 14 साल तक के बच्चे को फ्री एंड कंपलसरी एजुकेशन दी जाएगी। कहां मिल रही है क्या एजुकेशन? सबको रोजगार दिया जाएगा, रोजगार मिल रहा है क्या? मोदी जी जो वादे करते हैं कोई वादा पूरा नहीं होता है। लगातार बीजेपी जो राज्य हैं, बीजेपी शासित राज्य हैं, उनमें लगातार ये घटनाएं बढ़ती जा रही हैं, क्योंकि वहां की जो पुलिस है, वहां के जो प्रशासनिक लोग हैं, वो दलित, मुस्लिम और जो महिला है उनके विरोधी हैं, वो उनकी मदद नहीं करना चाहते। अगर सरकार चाहे तो क्या नहीं हो सकता है। सरकार जानबूझकर ये सब कुछ करा रही है क्योंकि इनको मनोबल तोड़ा जाए। जो अधिकार हमें संविधान में मिले थे, धीरे धीरे उस संविधान को खत्म किया जा रहा है और जो हमारे अलग से जो स्पेशल हमारे एक्ट हैं उनको भी खत्म किया जा रहा है। इनकी नीति है कि इनको कमजोर बनाए रखो, इनको गुलाम बनाए रखो। जब तक ये गुलाम रहेंगे ठीक रहेंगे, अगर ये अब अपनी आवाज को उठाने लगे तो फिर सरकार को प्रॉब्लम होगी। तो ये सरकार की जानबूझकर नीति है सरकार।